Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स और इसके आगे, और ये अपना worksheet है थर्ड, और इसके पहले के जो भी क्वेश्चन हैं वो सारे क्वेश्चंस को हम लोगों ने सॉल्व कर लिया था। और उस वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप तो फिर आप आई बटन को क्लिक कीजिए, यहाँ से भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। ओके, तो चलिए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, in a school the number of students is five thousand six hundred and thirty seven. Okay, इतने स्टूडेंट हैं एक स्कूल में। कहता है if one hundred forty two students took admission during that year, find the total number of students in the school. Okay, तो यहाँ पे ये क्लियर हो गया कि ये five thousand six hundred thirty seven student already पहले से प्रेजेंट है स्कूल में। ओके, और 142 स्टूडेंट्स बाद में एडमिशन ले रहे हैं उसी ईयर। तो हमको टोटल स्टूडेंट निकालना है, तो हम क्या करेंगे, सिंपली दोनों को ऐड कर लेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो number of students in the school हम लोग पहले नोट कर लिए, पहले इतने स्टूडेंट हैं और न्यू एडमिशन कितने होते हैं 142, और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स क्या हो जाएंगे, तो 5637 प्लस 142, इसको हम ऐड कर लेते हैं तो क्या मिलेगा आप देख लीजिए। हम लोग पहले नोट करते हैं 5637 और इसमें हमने ऐड कर लिया 142, तो 7 प्लस 2 क्या देगा 9, और 3 प्लस 4 ये हमको 7, और ये 6 प्लस 1 दैट इज 7, और ये हमारा हो गया क्या 5। तो 5779 ये हमारे क्या हो गया total number of students. Okay, तो ये हमारा आंसर आ जाता है। क्लियर। अगला क्वेश्चन है, कहता है the price of a car is three lakh seventy six thousand eight hundred and sixty six. Okay, ये प्राइस है कार का। फिर है if it is increase by forty two thousand and forty nine rupees find the new price of the car. तो यहाँ पे कार का प्राइस दिया हुआ है और कितना बाद में बढ़ जाता है वो भी दे दिया है। तो हम लोग को क्या करना है, न्यू प्राइस निकालना है। तो न्यू प्राइस कैसे निकालेंगे, जस्ट हम लोग ऐड कर देंगे। ओके, आइए हम लोग ऐड कर लेते हैं। तो हम लोग पहले नोट करेंगे प्राइस ऑफ द कार जो कि दिया हुआ है। ओके, इंक्रीज प्राइस, कितना प्राइस बढ़ गया वो भी दे दिया। न्यू प्राइस हमको निकालना है, ऐड करेंगे तो देखिए 6 और 9 को ऐड किए तो 15 हो गया। 15 के लिए हम लोग 5 पुट करेंगे, 1 अपना कैरी हो जाएगा। अब 6 और 4 को ऐड कर लीजिए और 1 जो यहाँ पे कैरी हुआ था उसको भी ले लीजिए। तो 6 प्लस 4 10 और 1 कैरी हुआ तो यहाँ पे 1 हम 11 हो जाएगा, 11 के लिए 1 पुट करेंगे, फिर से 1 अपना कैरी हो जाएगा तो 8 प्लस 0 8 और 1 कैरी हुआ कितना हो गया 9। ओके, अब देखिए 6 प्लस 2 हमारे पास 8 आ जाता है, 7 प्लस 4 11 के लिए 1 लिखेंगे, 1 कैरी हो जाएगा, 1 प्लस 3 ये हमको क्या देगा 4। तो न्यू प्राइस का क्या आ गया four lakh eighteen thousand nine hundred and fifteen. Okay, ये आ गया अपना न्यू प्राइस। ठीक है, तो इस तरह से कंप्लीट हो गया अपना 7 नंबर।
तो क्वेश्चन नंबर 8 की बात करते हैं। कहता है a club organises a trip to the Disney World. Okay, the cost of the whole package is rupees one lakh eighty three thousand four hundred and twenty. ये टोटल कॉस्ट दिया हुआ है पैकेज का, ठीक है। कहता है the club gives a discount of rupees forty seven thousand six hundred and thirty two. तो इतना रुपीज़ का डिस्काउंट दे रहा है कौन, क्लब। अब कहता है what is the cost of the package after the discount. तो डिस्काउंट के बाद कितना कॉस्ट रह जाएगा पैकेज का। तो बहुत ही सिंपल हम लोग माइनस कर लेंगे। तो सबसे पहले हम लोग नोट कर लेते हैं कॉस्ट ऑफ ऑल पैकेज वो कितना है, तो ये है rupees one lakh eighty three thousand four hundred and twenty. Okay, अब बात करते हैं डिस्काउंट की। तो डिस्काउंट को हम लोग क्या करेंगे, माइनस कर लेंगे। तो कितना है डिस्काउंट, डिस्काउंट है forty seven thousand six hundred and thirty two. Okay, इसको माइनस कर लेते हैं, जो अपना आएगा वो क्या होगा, cost of the package after discount. तो आप देखिए माइनस करने के बाद क्या मिलेगा, तो जीरो माइनस टू तो हम कर नहीं पाएंगे, तो हमको बोरो करना पड़ेगा। तो यहाँ पे 1 आ जाएगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा, टेन। टेन माइनस टू करेंगे तो क्या आएगा, 8 आ जाएगा। फिर यहाँ पे 1 है, 1 माइनस थ्री पॉसिबल नहीं है, फिर यहाँ से बोरो करेंगे, यहाँ पे बच जाएगा 3 और यहाँ हो जाएगा अपना 11। तो 11 माइनस थ्री किए तो क्या आ गया हमारे पास, 8 आ गया। फिर से यहाँ पे 3 है और 6 है, फिर से नहीं होगा, तो यहाँ से बोरो कर लेंगे, यहाँ पे क्या आएगा 2 और यहाँ पे अपना बन जाएगा क्या, 13। तो 13 माइनस सिक्स करें तो हमारे पास आ जाता है 7। फिर यहाँ पे देखिए 2 माइनस सेवन पॉसिबल नहीं, फिर हम बोरो करेंगे तो यहाँ तो 7 बचेगा, यहाँ क्या हो जाएगा 12। 12 माइनस सेवन किए तो क्या आ गया हमारे पास, 5 आ गया। और यहाँ पे फोर माइन सेवन माइनस फोर किए तो 3 और ये हमारा 1। तो क्या हो गया answer, rupees, rupees one lakh thirty five thousand seven hundred and eighty eight. ये आ गया, आ, कॉस्ट आफ्टर दी डिस्काउंट के लिए। तो क्वेश्चन नंबर 9 भी सिंपल ही है। देखिए कहता है Rahul deposited 57,630 rupees in the bank. Okay, after a week he withdraw rupees 19,211। What is the current balance in Rahul account. तो सबसे पहले हम लोग नोट करेंगे कितना अमाउंट वो डिपॉजिट करता है। तो amount deposited in the bank ये है rupees fifty seven thousand six hundred and thirty, इतना रुपीज़ डिपॉजिट किया जाता है बैंक अकाउंट में। फिर, अ, आफ्टर ए वीक, एक सप्ताह के बाद फिर से उसको निकाल ले जाता है उसमें से कुछ अमाउंट, और कितना है rupees nineteen thousand two hundred and eleven rupees को वो निकाल लेता है। अब कहता है क्या बैलेंस बचेगा, तो यहाँ पे हमको माइनस करना पड़ेगा। तो आइए हम माइनस कर लेते हैं। तो नाइनटीन, थाउजेंड टू हंड्रेड एलेवन को माइनस करना है। तो अभी देखिए जीरो माइनस वन तो पॉसिबल नहीं है, तो यहाँ से आप क्या कीजिए, बोरो कर लीजिए। तो यहाँ पे टू आ जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा टेन, टेन माइनस वन हमको क्या मिल जाएगा नाइन, ठीक है। अब टू माइनस वन करेंगे तो हमको वन मिल जाएगा और यहाँ पे सिक्स माइनस टू करेंगे तो फोर मिलेगा और यहाँ पॉसिबल नहीं है, आप बोरो कर लीजिए, यहाँ पे फोर आ जाएगा और यहाँ पे seventeen, okay. Seventeen minus nine किए तो एट मिला हमको और यहाँ पे फोर माइनस वन किए तो हमको क्या मिल जाएगा थ्री। तो हमारे पास क्या आ गया thirty eight thousand four hundred and nineteen, इतना अमाउंट बच जाता है करंट बैलेंस के रूप में, ओके। तो क्वेश्चन नंबर टेन है, यहाँ पे कहा गया है garment factory produces three thousand thirty three thousand trousers, okay, every year, है ना। प्रत्येक वर्ष थर्टी थ्री थाउजेंड ट्राउजर्स को ये क्या करता है, प्रोड्यूस करता है। Out of this twelve thousand three hundred and nine are for men and nine thousand five hundred thirty eight are for womens, okay. तो वुमन के लिए कितना है और मेन के लिए कितना है ट्राउजर ये दे दिया है। कहते हैं find the number of trouser produce for children. तो सबसे पहले हम लोग नोट कर लेंगे यहाँ पे कि मेन के लिए कितने ट्राउज़र हैं और वुमेन के लिए कितने ट्राउज़र हैं, दोनों का हम लोग टोटल निकाल लेंगे। तो ये है अपना twelve thousand three hundred and nine और वुमेन के लिए है nine thousand five hundred and thirty eight. अभी हम लिखते हैं total trousers for men and women, ये हमको क्या मिल जाएगा, तो यहाँ पे हम ऐड कर लेते हैं। तो एट और नाइन को ऐड किए तो सेवेंटीन, वन अपना कैरी हो जाएगा, यहाँ पे नोट कर लेंगे। वन प्लस थ्री ये हमको फोर देगा और यहाँ पर कुछ कैरी नहीं हो रहा है तो फाइव और थ्री को ऐड किए तो एट आ जाता है। नाइन प्लस टू हम कर लेंगे तो हमको इलेवन मिलेगा, इलेवन के लिए वन और वन कैरी हो जाएगा, वन और वन ये क्या मिल गया टू। तो twenty one thousand eight hundred and forty seven trousers हमको मिल गए। किसके लिए, तो मेन एंड वुमेन के लिए, दोनों को मिला करके, ठीक है। अब यहाँ पे बोला गया है कि चिल्ड्रेन के लिए कितने ट्राउजर्स बन रहे हैं, तो टोटल ट्राउजर्स हमको दिए हुए हैं, इसमें से हम माइनस कर लेंगे जो मेन एंड वुमेन का टोटल है, ओके। तो आइए इसको माइनस करते हैं, हमको मिल जाएगा चिल्ड्रेन के लिए कितने ट्राउजर्स हैं। तो हम यहाँ पे नोट करेंगे number of trouser for children. तो पहले टोटल ट्राउजर कितने हैं, थर्टी थ्री थाउजेंड है, और इसमें से मेन और वुमेन के लिए कितना आ गया है टोटल, तो twenty one thousand eight hundred and forty seven. इसको माइनस कर लेंगे तो जो अपना आएगा वो हमारा आंसर हो जाएगा। आइए हम यहाँ पे बगल में माइनस कर लेते हैं। तो यहाँ पे जीरो माइनस सेवन होगा नहीं, तो हम क्या करेंगे, बोरो करेंगे। तो यहाँ से करना पड़ेगा, तो यहाँ पे टू और यहाँ पे फिर आ जाएगा मेरे पास नाइन और यहाँ पर भी नाइन और यहाँ पर क्या आ जाएगा टेन। टेन माइनस सेवन किए तो क्या आ गया थ्री, और नाइन माइनस फोर कर लिए तो क्या आ गया हमारे पास फाइव आ गया, और यहाँ पे नाइन माइनस एट किए तो क्या आ गया वन, ओके। और इस तरह से टू माइनस वन किए तो वन, और यहाँ पर थ्री माइनस टू किए तो वन, कितना आ गया eleven thousand one hundred and fifty three. ये क्या आ गया number of trouser for children, eleven thousand one hundred and fifty three trousers किसके लिए बन रहे हैं, तो चिल्ड्रेन के लिए बन रहे हैं, ओके। तो इस तरह से यहाँ पे हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं Worksheet 3 के सारे क्वेश्चंस को। So I hope this video lesson is helpful for you. So like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon to get the notification of upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.